तो अगर आप फर्स्ट टाइम London आ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ टॉप टेन इंपॉर्टेंट थिंग्स जो आपको पहले से पता होना चाहिए अगर आप London आने का सोच रहे हो। तो सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आपके पास होना चाहिए टाइप जी एडाप्टर। यूके का टाइप है टाइप जी, तो ये अदर यूरोपियन कंट्री से ना अलग है, तो ये आपको इजीली अमेजोन में मिल जाएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगी। मैंने ख़रीदा था कुछ दो साल पहले, तो तब शायद थ्री नाइन्टी नाइन में मुझे दो मिल गया था। तो ये सबसे पहले तो आप बाई कर लो। जैसे ही आप लैंड करते हो यूके में, कहीं भी हो जाए, एयरपोर्ट हो जाए, मॉल हो जाए, या फिर कहीं पे भी जहाँ पे भी आपको प्लग इन करने का ऑप्शन मिले, आपका एडाप्टर चलेगा नहीं। तो उस केस में आपको ये टाइप जी एडाप्टर चाहिए होगा। सेकेंड, यहाँ का है एस्केलेटर एटिकेट। ये क्या है? ये थोड़ा नया सा लग रहा है ना। तो अगर जैसे ही आप एयरपोर्ट पे उतरोगे, एयरपोर्ट में एस्केलेटर होगा, मॉल में मिलेगा, या जितने भी ट्यूब स्टेशन है सारे स्टेशन में आपको एस्केलेटर मिलेगा। तो जैसे ही आप एस्केलेटर यूज़ करो तो आप ना हमेशा राइट साइड में खड़े रहो, लेफ्ट साइड में जगह को खाली रखना। अगर एस्केलेटर में चढ़ के आपको वॉक करना है, जैसे हम कई बार हड़बड़ी में होते हैं तो एस्केलेटर में चढ़ के भी हम वॉक करते रहते हैं ना, तो उस केस में लेफ्ट साइड से वॉक करना। और अगर एस्केलेटर में चढ़ के आपको बस खड़े होना है, उस केस में आप राइट साइड में खड़े होना। थर्ड है यूके का ट्रैफिक रूल। तो यहाँ का मैं कुछ बेसिक रूल बता देती हूँ। जैसे ही आपको कोई भी रोड को क्रॉस करना होगा तो उस केस में इंडिया टाइप ऐसे हाथ दिखा के सुपर पावर से गाड़ी को रोकने की कोशिश मत करना। यहाँ पे ऐसा बटन रहेगा, आप बटन को प्रेस करना और फिर सामने देखना। जैसे ही वहाँ का लाइट ग्रीन हो तभी आप क्रॉस करना, जब तक लाइट रेड रहे आप क्रॉस मत करना। यहाँ पे सारे लोग ये रूल फॉलो करते हैं। अब है फोर्थ कि यहाँ पे ना साइकिलिस्ट के लिए भी अलग से लाइन होता है। मेक श्योर कि आप उनके लाइन में ना चलो। तो जब आप वॉक करोगे तो वहाँ पे बहुत चौड़ा सा रास्ता होगा, बीच में ऐसा ही क्रॉस एक लाइन बना होगा वाइट कलर का, एक साइड में साइकिल का सिंबल होगा, उस रास्ते में आप मत चलना। उसमें से हमेशा साइकिल चलाते हैं और वो बहुत फास्ट चलाते हैं, तो गलती से भी उस रास्ते में मत जाना, ध्यान से बस अपने वाले रास्ते में जाना। अब है फिफ्थ, ये ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप यूके आने का सोच रहे हो तो ना गूगल मैप को बहुत अच्छे से चलाना सीख लो। तो जैसे ही आप एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन में जाओगे तो कौन सा ट्यूब लेना है, कौन सा बस लेना है, ये सारी चीज़ें आपके लिए अननोन होगा और ऐसा आप पूछ पाछ के नहीं जा सकते हो किसी से। तो इसके लिए सबसे बेस्ट सोल्यूशन होता है आप गूगल मैप में अपना सोर्स टाइप करो एंड आपका डेस्टिनेशन, तो उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, कितने सारे बस एंड बस का नंबर क्या है, या कितने सारे मेट्रो चलती है उसका नंबर क्या है, तो अच्छे से सीख लो। तो एक बार गूगल मैप में प्रो बन जाओ तो उसके बाद एक और ऐप है Citymapper ऐप, वो गूगल मैप जैसा ही है, उसमें भी सारे पॉसिबल राउट दिखाएंगे। अगर आप एक जगह से दूसरी जगह जाने वाले हो तो कैसे कैसे टाइप से जा सकते हो, कौन कौन से रास्ते हैं, बस है, ट्यूब है या कैसे जा सकते हो, तो सारे ऑप्शन आपको दिखाएंगे। प्लस आपका कितना कॉस्ट लगेगा वो भी ये ऐप आपको बताएगा। तो इस ऐप को डाउनलोड कर लेना, ये आपके लिए आपका बेस्ट फ्रेंड बन जाएगा, ट्रस्ट मी। तो इसको अच्छे से पहले से डाउनलोड करके अच्छे से चलाना सीख लेना। अब हम बात करते हैं सिक्स्थ। सिक्स्थ है कि आप Oyster card ले लेना। तो यूके में जैसे ही आओगे यहाँ पे ट्रैवल के लिए आप अगर Oyster card लेते हो तो उसमें ना आपको सस्ता पड़ेगा। Oyster card आपको कुछ पंद्रह बीस पाउंड से स्टार्ट हो जाता है, वो कार्ड ले लो। जैसे ही आपका बैलेंस ख़त्म हो जाएगा तो उसमें टॉप अप करना पड़ता है, रिचार्ज करना पड़ता है, और कहीं भी जाओ उस कार्ड को टैप इन करना पड़ता है। तो जैसे ही आप London के किसी बस में एंट्री लोगे तो टैप इन करो, टैप आउट करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप मेट्रो स्टेशन में जा रहे हो, मेट्रो से जा रहे हो, तो टैप इन और टैप आउट दोनों करो, और जैसे ही बैलेंस ख़त्म हो जाए तो आप उसमें बैलेंस डला लो, और ऐसे करके आप बहुत सारे पैसे सेव कर सकते हो। तो Oyster card कहाँ से बाई करना है मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। और आप अगर हफ्ते भर के लिए हो तो वीकली पास भी होता है, I recommend आप वीकली पास ले लो। अब है नेक्स्ट, अगर आप सेंट्रल London में घूम रहे हो उस केस में आप डबल डेकर बस से घूमो, आपको ना एक अमेजिंग सा व्यू दिखेगा। मेट्रो से मत जाना, एक जगह से दूसरा, मेट्रो से कुछ दिखता नहीं है। बस यूज़ करो, डबल डेकर बस में टॉप में चले जाओ और टॉप में जाके फ्रंट सीट ले लो, तो ना बहुत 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 ज़्यादा अच्छा व्यू दिखता है और बहुत अच्छा फील होता है। ये बिल्कुल करना। नॉर्मल बस की टिकट बहुत सस्ती होती है, तो सस्ते में आप पूरे London सिटी को बहुत अच्छे से घूम सकते हो। नेक्स्ट है, अगर आपको करेंसी एक्सचेंज कराना है तो कहीं भी जगह से मत कराना, एयरपोर्ट से मत कराना, या कहीं भी ऐसे शॉप्स रहते हैं ना जहाँ पे करेंसी एक्सचेंज के ऑप्शन होते हैं, बहुत सारे ऑप्शन यूज़ मत करना। आप सीधे से गूगल मैप में सर्च करना कि नियर बाई पोस्ट ऑफिस कौन सा है, तो नियर बाई पोस्ट ऑफिस में चले जाना और वहाँ से एक्सचेंज कराना, ये आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है कि London में ना हमेशा ठंडी रहती है, तो अगर आप गर्मी में भी आओ तो पतला सा जैकेट रख लेना, और अगर विंटर में आओ तो मोटे जैकेट रखना जो कि माइनस वन टेम्परेचर को सह सके। और अगर आप ऐसे ही अभी जैसे ना विंटर है ना समर है, इस टाइम भी अगर आप आ रहे हो तो आप ऐसे हल्का एक जैकेट रख लेना, ये काफ़ी हल्का है बट शाम के बाद बहुत ठंडी हो जाता है। तो ये एक चीज़ माइंड में रखना कि अगर आप London आ रहे हो तो इर्रेस्पेक्टिव ऑफ किसी भी सीज़न आपको जैकेट लेके आना है। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट कि एक कम्फी शू लेके आओ। सुंदर सुंदर ड्रेस के साथ एकदम हील्स लेके या सुंदर सुंदर चप्पल लेके मत आ जाना, उस केस में आपका बहुत पैर दुख जाएगा। यहाँ पे चलना बहुत पड़ता है, बहुत ज़्यादा। आप जितना भी भले बस ले लो, मेट्रो ले लो, फिर भी एक जगह से दूसरी जगह घूमने के लिए आपको बहुत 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 चलना पड़ेगा। उस केस में एक कॉम्फी शू लेके आओ। नेक्स्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि यहाँ पे ना बरसात कभी भी होती है तो अपने पास में रेनकोट रखना, छाता मत रखना। हवा बहुत चलती है तो छाता ना उलट जाता है। शुरू में मैं छाता यूज़ करती हूँ, वो उलट जाता था, तो एक रेनकोट रख लेना। ऐसे स्वेटर्स होते हैं ना जो डबल होता है, स्वेटर प्लस रेनकोट, वो आप अपने पास रख लेना, तो उससे आपको यहाँ पे बारिश भी हो तो बारिश के साथ भी आप घूम सकते हो। तो अगर आप London आ रहे हो तो ये सारी चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखना। मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye bye and take care.